हे दोस्तों, आपका स्वागत है Infinitygyan यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से आप Digitalocean के अंदर WordPress का वेबसाइट होस्ट कर सकते हो यूजिंग Ubuntu 20.04। तो ये सब के बारे में जानने के लिए वीडियो देखते रहिए। तो काफ़ी टाइम से दोस्तों सभी सब्सक्राइबर मुझे बोल रहे थे कि भाई उबंटू का जो लेटेस्ट वर्जन है 20.04, इसका यूज़ करके Digitalocean के अंदर किस तरह से हम WordPress का वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं, इसके बारे में एक लेटेस्ट वीडियो बनाओ। तो आप सभी के रिक्वेस्ट के मुताबिक मैं एक कंप्लीट वीडियो लेकर आ चुका हूँ, जिसके अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के अंदर सिखाऊंगा कि किस तरह से आप Digitalocean के अंदर WordPress का वेबसाइट होस्ट कर सकते हो यूजिंग Ubuntu 20.04। आज के वीडियो के अंदर मैं आपको सब कुछ डिटेल में यानी कि स्टार्टिंग से सब कुछ सिखाऊंगा, ताकि अगर आप एक बिगिनर हैं, आपको कुछ जो कोडिंग वगैरह नहीं आता है या तो लिनक्स के बारे में कुछ पता नहीं है, फिर भी ये वीडियो देखकर आप सिंपल आपका जो वेबसाइट है वो Digitalocean के अंदर होस्ट कर पाएंगे यूजिंग Ubuntu 20.04। तो चले चलते हैं हमारे लैपटॉप स्क्रीन के अंदर और वहाँ पर मैं आपको डिटेल में बताता हूँ कि किस तरह से आपको आपका WordPress का वेबसाइट होस्ट करना है Digitalocean के अंदर। तो चले चलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं हमारे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपका सपोर्ट मुझे मिलता रहे और मैं आपके लिए ऐसे हेल्पफुल वीडियो बनाता रहूँ। आपको ऑलरेडी पता होगा कि इस प्रकार की हार्ड वीडियो बनाने में कितना टाइम लगता है और साथों साथ हार्ड वर्क भी करना पड़ता है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथों साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो इसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। यहाँ पर मेरा Digitalocean का अकाउंट ओपन है। अगर आपके पास Digitalocean का अकाउंट नहीं है, आपको न्यू अकाउंट बनाना है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ये लिंक का अगर आप यूज़ करोगे तो आपको हंड्रेड डॉलर का क्रेडिट मिलेगा। इसका यूज़ करके आप बिल्कुल फ्री में आपका वेबसाइट होस्ट कर पाओगे Digitalocean के अंदर। तो मेरे पास ऑलरेडी है, इसका मैं यूज़ करूँगा। यहाँ पर ड्रॉपलेट क्रिएट करने से पहले ये जो सर्वर के साथ जिस डोमेन को आप कनेक्ट करना चाहते हो, ये डोमेन के अंदर आपको सबसे पहले इसके नेम सर्वर चेंज कर देने हैं। जैसे कि ये जो वीडियो के अंदर हम डोमेन यूज़ करेंगे, ये डोमेन मेरा नेमचीप के अंदर है और यही डोमेन को हम सर्वर के साथ कनेक्ट करेंगे और मैं आपको ये डोमेन के अंदर WordPress का वेबसाइट होस्ट करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जिस डोमेन को आप यूज़ करना चाहते हो, ये डोमेन का नेम सर्वर आपको सबसे पहले से ही चेंज करके रखना है, ताकि जब भी हम हमारा डोमेन सर्वर के साथ कनेक्ट करें तो इस ये डोमेन जो फास्ट कनेक्ट हो जाए, मतलब कि इसके अंदर टाइम ना लगे। और आपको पता होगा कि जो डोमेन के अंदर नेम सर्वर चेंज होने में मिनिमम से मिनिमम पंद्रह मिनट लगते हैं। तो यहाँ पर सिंपल मैंने मेरा कंट्रोल पैनल ओपन कर लिया है। मैं जाता हूँ सिंपल डोमेन के अंदर, यहाँ पर आपको देखा जाएगा ब्लॉगर कार्ड डॉट कॉम, ये डोमेन का हम यूज़ करेंगे आज की वीडियो के अंदर। तो सिंपल यहाँ पर हम मैनेज के अंदर जाकर यहाँ पर आपको दिखाई देगा नेम सर्वर का ऑप्शन है, वहाँ पर हमें रखना है कस्टम डीएनएस और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इसके अंदर जो मैंने Digitalocean के नेम सर्वर ऐड करके रखे हैं। मतलब कि यहाँ पर आप देख लीजिए, आप आपके खुद से भी लिख सकते हो N S one, N S two और N S three dot digital ocean dot com. तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने पेस्ट कर दिया, इसके बाद ऐड नेम सर्वर और यहाँ पर हम इसको कॉपी करके पेस्ट कर दीजिए, पेस्ट करेंगे। यहाँ पर आपको देखा देगा N S one two three dot digital ocean dot com. एक बार रीचेक कर लीजिए। इसके बाद आपको सिंपल आपका डोमेन का नेम सर्वर है इसको अपडेट कर देना है। तो सर्वर क्रिएट करने से पहले नेम सर्वर चेंज करने का काफ़ी सारे बेनिफिट है, इसमें टाइम नहीं लगेगा। जब भी आप अपना डोमेन यूज़ करोगे तो आपका डोमेन फास्ट कनेक्ट हो जाएगा। तो ये हो गया सबसे पहला स्टेप। इसके बाद जाते हैं फिर से हमारे Digitalocean अकाउंट के अंदर। अब यहाँ पर हम हमारा जो प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो सिंपल Digitalocean अकाउंट के अंदर लॉगिन करने के बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट के ऊपर। यहाँ पर आपको दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहला ऑप्शन चूज करना है, इसका नाम है ड्रॉपलेट। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले स्टेप के अंदर इमेज के अंदर आपको चूज करना है Ubuntu 20.04, ये इसका लेटेस्ट वर्जन है। यहाँ पर आपको दिखाई देगा Ubuntu 20.04। इसके बाद जाते हैं नीचे, यहाँ पर आपको प्लान के अंदर आपके वेबसाइट के हिसाब से प्लान चूज कर लीजिए। यहाँ पर मैं चूज करता हूँ टेन डॉलर मंथ। इसके बाद जाते हैं नीचे, इसके बाद आपको आपका जो सर्वर है इसका लोकेशन चूज करना कि आपका वेबसाइट कहाँ पर आपको होस्ट करना है। तो काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल है Digitalocean के अंदर। यहाँ पर मैं बेंगलोर चूज करूँगा, इंडिया के अंदर ये सर्वर है। इसके बाद जाते हैं नीचे, यहाँ पर आपको देखा देगा एक ऑप्शन है वीपीसी नेटवर्क यानी कि वर्चुअल प्राइवेट क्लाउड। तो ये अभी Digitalocean के अंदर बिल्कुल फ्री में मिल रहा है। इसके मदद से आपका वेबसाइट और सिक्योर हो जाएगा। तो ये ऑप्शन बिल्कुल फ्री में है अभी Digitalocean के अंदर, तो इसको यहाँ पर आप चूज कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर जाते हैं नीचे, यहाँ पर एडिशनल ऑप्शन के अंदर भी आई पी वी सिक्स बिल्कुल फ्री है। इसके बाद मॉनिटरिंग भी बिल्कुल फ्री है। इसके मदद से आप अपने सर्वर की ट्रैफिक, इसके बाद यूजर्स वगैरह मॉनिटर कर पाओगे। ये ऑप्शन चूज करने के बाद जाते हैं नीचे, यहाँ पर आपको देखा जाएगा दो ऑप्शन है, एस एस की और पासवर्ड। तो यहाँ पर हम पासवर्ड चूज करेंगे क्योंकि ये बहुत ही अच्छा हुआ है। आपको यहाँ पर पासवर्ड ऐड करके आपको इसको याद रखना है, आप इसके बाद में आप इसे यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ पर मैंने पासवर्ड चूज कर लिया है। यहाँ पर पासवर्ड आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग रखना होगा, जिसके अंदर इतने चीज़ें इंक्लूड होने चाहिए। यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो आप जो ये सभी प्रकार का कॉम्बिनेशन बने ऐसा आपको यहाँ पर पासवर्ड चूज करना है। इसके बाद जाते हैं नीचे, यहाँ पर आपको आपका जो ड्रॉपलेट है इसका नाम देना है, तो यहाँ पर रखेंगे बी के आर टी यानी कि ब्लॉगर कार्ड। और इसके बाद जाते हैं नीचे, अगर आपको ये ड्रॉपलेट के अंदर बैकअप एनेबल करना है ऑटोमेटिकली तो आपको अलग से टू डॉलर पे करने होंगे। तो अगर आपको करना है तो आप कर सकते हो, अगर नहीं करना तो ये ऑप्शनल है। इसके बाद आपको सिंपल क्रिएट ड्रॉपलेट के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारा सर्वर सक्सेसफुली लॉन्च हो चुका है, मतलब कि ड्रॉपलेट क्रिएट हो चुका है। इसके बाद सिंपल आपको करना क्या है, ओपन करना है आपका पुटी, और पुटी की मदद से अब ये सर्वर को हम कम्प्लीटली कॉन्फ़िगर करेंगे। तो सर्वर के अंदर लॉगिन करने के लिए सिंपल आपको यहाँ पर आपका ये आईपी है, इसको कॉपी करना है। इसके बाद आपको सिंपल ओपन बटन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको यस के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद सर्वर के अंदर लॉगिन करने के लिए आपको यूज़र नेम के अंदर रूट लिखना है और पासवर्ड के अंदर जो भी आपने पासवर्ड चूज़ किया है वो पासवर्ड, तो आप अपने सर्वर के अंदर सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। यहाँ पर आपको दिखाई देगा। इसके बाद सर्वर को कॉन्फ़िगर करने के लिए काफ़ी सारे कमांड्स आपको यूज़ करने होंगे, तो आपको कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने कंप्लीट आपके लिए एक आर्टिकल बनाकर रखा है, जिसके अंदर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के अंदर मैंने आपको कमांड्स प्रोवाइड किए हैं। सिंपल आपको इसको कॉपी पेस्ट करना है। आपको अगर जो लिनक्स के बारे में कुछ खास पता नहीं है तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। Simple step by step process के अंदर आपको कमांड्स को कॉपी पेस्ट करना है, तो आपका काम हो जाएगा। तो सिंपल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आर्टिकल का लिंक है, आपको ओपन करना है। B M tech tips dot com के अंदर ये आर्टिकल अवेलेबल है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। इसको मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा ये आर्टिकल के अंदर सभी कमांड्स अवेलेबल हैं उबंटू 20.04 के हिसाब से। तो आपको सिंपल इसको कॉपी पेस्ट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टेप नंबर वन से, जिसके अंदर हम Apache इंस्टॉल करेंगे हमारे सर्वर के अंदर। तो यहाँ पर यह हमारा पुटी ओपन है। सिंपल पुटी के अंदर यहाँ पर सबसे पहला कमांड हम क्या करेंगे, क्लियर यूज़ करेंगे, जिसकी मदद से हमारा जो कंप्लीट स्क्रीन है वो क्लियर हो जाएगा। जो स्टेप नंबर वन के अंदर कमांड है, आपको सिंपल इसको इस तरह से कॉपी करना है, इसके अंदर पेस्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर वाई प्रेस करना है और एंटर प्रेस करना है। इसके बाद स्टेप नंबर टू के अंदर आपको आपका जो सर्वर का फायरवॉल है इसको कॉन्फ़िगर करना है। तो सिंपल कमांड को यहाँ पर आपको कॉपी पेस्ट करना है। ये सबसे पहला कमांड, इसके बाद यहाँ पर ये दूसरा कमांड, इसके बाद ये यहाँ पर तीसरा कमांड। इसके बाद आपको यहाँ पर वाई प्रेस करके एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर फाइनली ये कमांड यूज़ करके आप अपने फायरवॉल का स्टेटस चेक कर लीजिए, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। इसके बाद सिंपल आपको स्टेप नंबर थ्री के अंदर जाना है, जिस ये कमांड की मदद से क्या होगा, तो आपका जो Apache सर्वर है इसका स्टेटस आपको चेक करना है।
अगर आपका जो Apache अभी एक्टिव यानी कि रनिंग मोड में है तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल मैं आपको दिखाता हूँ, ये कमांड कॉपी कीजिए, पेस्ट कीजिए। यहाँ पर आपको देखा देगा एक्टिव है, रनिंग मोड में है। अगर यहाँ पर एरर आता है तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन आपका जो सर्वर है वो एक्टिव मोड में ही होगा और ये कमांड की मदद से आपको ये चेक करना है। इसके बाद ये जो मोड के अंदर से आपको रिमूव होने के लिए यानी कि एग्जिट होने के लिए आपको कीबोर्ड में से क्यू प्रेस करना है। तो यहाँ पर आपने देखा इस तरह से Apache सर्वर सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है और अभी ये एक्टिव मोड में है। तो आपको थ्री नंबर के स्टेप को फॉलो करने के बाद इमीडिएटली आपको क्या करना है, Digitalocean के अकाउंट में जाकर ये सर्वर के साथ यानी कि ये ड्रॉपलेट के साथ आपको आपका डोमेन कनेक्ट कर देना है। तो आपके सर्वर के सामने तीन डॉट के आइकॉन के ऊपर आपको क्लिक करके ऐड डोमेन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जिस डोमेन को कनेक्ट करना है इसका नाम लिखना है। जैसे कि हमारा डोमेन है ब्लॉगर का डॉट कॉम, ब्लॉगर का डॉट कॉम लिखने के बाद आपको इसके बाद ऐड डोमेन के ऊपर मैं क्लिक करूँगा। इसके बाद यहाँ पर आपको सिंपल सीनेम रिकॉर्ड ऐड करना है। अगर इन फ्यूचर अगर आपको डोमेन को डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ एक्सेस करना है तो सीनेम रिकॉर्ड ऐड करना होगा। सीनेम रिकॉर्ड के अंदर आपको तीन बार डब्ल्यू डब्ल्यू लिखना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एलियास के अंदर आपका डोमेन का नाम और सिंपल आपको क्रिएट रिकॉर्ड के ऊपर क्लिक करना है। एक बार चेक कर लीजिए आपके सभी रिकॉर्ड्स, आपके रिकॉर्ड के अंदर तीन Digitalocean के नेम सर्वर आना चाहिए और इसके बाद ये आपका आईपी और आपका ये विथ डब्ल्यू डब्ल्यू। यहाँ पर ये डोमेन आपका जो सर्वर के साथ सक्सेसफुली हमने ऐड कर दिया है। इसको थोड़ा टाइम लगेगा कनेक्ट होने में, तो इसलिए यहाँ पर हम इसको साथों साथ कनेक्ट कर रहे हैं ताकि आगे जाके हमें किसी भी प्रकार का इश्यू ना हो। इसके बाद के स्टेप के अंदर यहाँ पर आपको देखा देगा फोर नंबर के स्टेप के अंदर आपको MySQL install करना है। WordPress का या तो PHP का वेबसाइट आपको होस्ट करना है तो MySQL बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसके अंदर हमारे डेटा वगैरह स्टोर होते हैं। तो सिंपल यहाँ पर आपको कमांड पेस्ट करने के बाद वाई प्रेस करके एंटर प्रेस करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर देखा देगा आपका जो MySQL है इसका भी आपको स्टेटस चेक करना है कि सक्सेसफुली इंस्टॉल हुआ या नहीं। तो यहाँ पर पेस्ट करते हैं, एक्टिव रनिंग मोड में है। इसके अंदर से एग्जिट करने के लिए आपको कीबोर्ड में से क्यू प्रेस करना है। इसके बाद के स्टेप के अंदर आपका जो MySQL है इसको हम सिक्योर करेंगे। सिंपल ये सबसे पहला कमांड कॉपी कीजिए, यहाँ पर पेस्ट कीजिए। कमांड पेस्ट करने के बाद आपको आगे क्या करना है इसका यहाँ पर मैंने आपको हिंट दिया है। ये कोई कमांड नहीं है, सिंपल आपको यहाँ पर समझना है कि आगे आपको क्या करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है, तो यहाँ पर हम एंटर प्रेस करते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड सेट करना है आपका जो MySQL सिक्योर है। इसके बाद फिर से आपको प्रेस करना है और एंटर प्रेस करना है। इसके बाद यहाँ पर हिंट्स के अंदर आपको देखा देगा फोर टाइम वाई है, मतलब कि आपको आपके कीबोर्ड में से फोर टाइम वाई प्रेस करना है। यहाँ पर आपको देखा देगा सबसे पहले वाई प्रेस कीजिए, एंटर प्रेस कीजिए, वाई प्रेस कीजिए, एंटर प्रेस, वाई, इसके बाद लास्ट में वाई प्रेस करके एंटर प्रेस कीजिए। तो यहाँ पर ये हमारा MySQL सक्सेसफुली सिक्योर हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर सिंपल हम क्या करेंगे, कि ये कमांड की मदद से इसको चेक कर लेंगे। यहाँ पर आपको आपका जो पासवर्ड आपने ऐड किया था रिसेंटली इसको ऐड करना है और एंटर प्रेस करना है। तो यहाँ पर आपको देखा था कि ये आपका जो MySQL है इसकी पूरी डिटेल आपको यहाँ पर दिखा देगी, मतलब कि आपका MySQL सक्सेसफुली सिक्योर हो चुका है। इसके बाद के स्टेप के अंदर आपको PHP install करना है। ये कमांड आप यूज़ कीजिए, यहाँ पर पेस्ट कीजिए। इसके बाद आपको वाई प्रेस करके एंटर प्रेस करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको चेक करना है कि PHP सक्सेसफुली इंस्टॉल हुआ या नहीं। तो ये कमांड यूज़ कीजिए, पेस्ट कीजिए और एंटर प्रेस कीजिए। तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा कि अभी जो हमारे सर्वर के अंदर PHP का वर्जन इंस्टॉल हुआ है वो हुआ है 7.4.3। तो ये हो गया इंस्टॉल। इसके बाद आपको आपके सर्वर के अंदर PHP my admin install करना है, क्योंकि WordPress वगैरह इंस्टॉल करते टाइम आपको PHP my admin use करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर एक कमांड कॉपी कीजिए, पेस्ट कीजिए। इसके बाद आपको कीबोर्ड में से वाई प्रेस करना है और एंटर प्रेस कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। इसके बाद आपको फिर से एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर आपको पासवर्ड ऐड करना है आपका PHP my admin का। एंटर प्रेस कीजिए, फिर से आपका पासवर्ड ऐड करना और एंटर प्रेस कीजिए। इसके बाद यहाँ पर सिंपल ये जो कमांड है इसको कॉपी करके आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। इसके बाद ये कमांड को, इसके बाद आप सिंपल इसको एक बार रीलोड कर लीजिए। तो यहाँ पर पेस्ट करते हैं। इसके बाद के स्टेप के अंदर आपको आपके सर्वर के अंदर MySQL user ऐड करना है। तो 8 नंबर के स्टेप के अंदर सबसे पहला कमांड कॉपी कीजिए, यहाँ पर पेस्ट कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर ये दूसरा कमांड कॉपी करना है, यहाँ पर पेस्ट कीजिए। इसके अंदर आपको दो चेंज करने हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर न्यू यूज़र लिखा है, वहाँ पर आपको आपका यूज़र नेम लिखना है जो भी आपको रखना है। जैसे कि यहाँ पर रखते हैं हम एडमिन। इसके बाद आपको एक और चेंजेस करना है जिसके अंदर यहाँ पर लास्ट में पासवर्ड लिखा है, इसको आपको रिमूव करना है और यहाँ पर आपको आपका पासवर्ड ऐड करना है। जैसे कि यहाँ पर हम पासवर्ड करेंगे एडमिन, इसके बाद हैश 123 और आपको एंटर प्रेस करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ये कमांड कॉपी करना है, यहाँ पर पेस्ट कीजिए। सिंपल इस बार आपको एक ही चेंज करना है, यहाँ पर न्यू यूज़र लिखा है वहाँ पर आपको आपका यूज़र नेम लिखना है जो भी आपने रखा है, एंटर प्रेस कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर ये कमांड कॉपी करना है और इसको पेस्ट करना है। इसके बाद लास्ट में एग्जिट। तो ये हो गया यूज़र सक्सेसफुली ऐड। इसके बाद यहाँ पर 9 नंबर का दो स्टेप है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा कि PHP में एडमिन को किस तरह से आपको सिक्योर करना है। इसके बाद 10 नंबर के स्टेप के अंदर आपको आपके सर्वर के अंदर जिप और अनजिप को इंस्टॉल करना है। इसकी मदद से क्या होगा कि सर्वर के अंदर अगर आप कोई जिप फाइल अपलोड करते हो तो इसको आप पुटी की मदद से अनजिप कर पाएंगे। तो इसको यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दीजिए आप, तो ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर आपको स्टेप नंबर 11 के अंदर आपके सर्वर के अंदर आपको एच टी एक्सेस फाइल को एनेबल करना है। ये अगर आप स्टेप फॉलो नहीं करोगे तो आपके सर्वर के अंदर H T access file work नहीं करेगा और आपके साइट के अंदर यू आर एल वगैरह वर्क नहीं करेगा। तो कमांड को यहाँ पर step by step copy paste कीजिए। इसके बाद यहाँ पर सर्वर एक बार रीलोड करते हैं और यहाँ पर आपको ओपन करना है आपका डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन फाइल। इसके बाद यहाँ पर ये जो तीन लाइन है इसको कॉपी कीजिए और आपको सिंपल यहाँ पर डॉक्यूमेंट रूट है इसके बिल्कुल नीचे आपको इसको पेस्ट करना है माउस की राइट क्लिक यूज़ करके इस तरह से। इसके बाद आपके कीबोर्ड में से ये फाइल को सेव करने के लिए आपको प्रेस करना है कंट्रोल एक्स, इसके बाद सिंपल वाई और आपको एंटर। तो ये फाइल सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपका जो Apache फाइल है इसको आपको कॉन्फ़िगर करना है और सिक्योर करना है। ये स्टेप की मदद से क्या होगा कि सबसे पहले तो आपके साइट के अंदर आपकी जितनी भी जो यूआरएल है वो परफेक्टली वर्क करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि लास्ट में ये दो कमांड है, इसकी मदद से आपका जो Apache सर्वर है वो मोर सिक्योर होगा। किस तरह से मैं आपको बाद में बताता हूँ। सबसे पहले कमांड को कॉपी कीजिए, इसके बाद पेस्ट कीजिए। इसके बाद आपको जो आपकी ये फाइल के अंदर से ये लाइन फाइंड करना है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा वेयर डब्ल्यू डब्ल्यू। तो आपके कीबोर्ड में से आप डाउन एरो प्रेस करके रखिए, जो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि ये जो फाइल आपको मिलेगी, ये जो लाइन आपको मिलेगी, तब तक आपको इसको यहाँ पर मूव करना है। यहाँ पर आपको दिखाई देगा वेयर डब्ल्यू डब्ल्यू, इसके अंदर आपको यहाँ पर दिखाई देगा ओवरराइड ऑल ओवरराइड लिखा है, वहाँ पर आपको नन है, इसकी जगह आपको ऑल करना है। इसके बाद सेम ये लाइन के नीचे आपको एक और लाइन पेस्ट करना है, ये वाला, इसको कॉपी कीजिए, इसके बाद इसके अंदर पेस्ट कर दीजिए। इसके बाद ये जब आपका जो फाइल एंड होता है इसके लास्ट में आपको ये दो लाइन ऐड कर दी है। इसके मदद से क्या होगा, ये दो लाइन की मदद से क्या होगा कि आपका कौन सा Apache सर्वर है वो किसी को पता नहीं चलेगा, और इसके बाद आपके सर्वर के अंदर कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किसी को पता नहीं चलेगा। ये दो लाइन की मदद से। ये दो लाइन ऐड करने के बाद आपको ये फाइल को सेव करना है, सेम प्रोसेस फॉलो करनी है आपके कीबोर्ड में से कंट्रोल एक्स वाई और एंटर। इसके बाद का स्टेप है, यहाँ पर आपको देखा देगा इंस्टॉल सर्टिफिकेट। Ubuntu 20.04 के अंदर सर्टिफिकेट इंस्टॉल करने के लिए आपको ओनली ऑन तीन कमांड का यूज़ करना है और बहुत ही सिंपल हो चुका है। तो सिंपल आपको सबसे पहले कमांड यहाँ से कॉपी करना है, इसके बाद यहाँ पर पेस्ट कीजिए और एंटर प्रेस कीजिए। इसके बाद आपको वाई प्रेस करना है और एंटर प्रेस करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ये कमांड कॉपी करना है यहाँ से, इसके बाद पुटी के अंदर पेस्ट करना है। इस बार की जो सर्टिफिकेट इंस्टॉल करने की प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, आपको सर्वर वगैरह को स्टॉप नहीं करना है। सिंपल ये कमांड कॉपी कीजिए, यहाँ पर पेस्ट कीजिए और एंटर प्रेस कीजिए। इसके बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर आपका जो ईमेल एड्रेस ऐड करना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर जब भी आपका सर्टिफिकेट एक्सपायर होगा तो इसका आपको ईमेल आएगा। तो यहाँ पर ईमेल लिखिए, एंटर प्रेस कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर ए प्रेस करना, एंटर प्रेस करना है।
इसके बाद यहाँ पर आपको सिंपल वाई प्रेस करके एंटर प्रेस करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको दिखा देगा कि ये कह रहा है कि आपके सर्वर के अंदर कहीं पर डोमेन नेम नहीं है, क्योंकि हमने हमारा जो वेबसाइट वो डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन फाइल के अंदर होस्ट किया है। तो इस केस में आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपका डोमेन नेम मैन्युअली लिखना है। तो डोमेन नेम लिखने से पहले आपको बहुत ही ध्यान रखना कि आपका डोमेन अगर आपको डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ एक्सेस करना है तो यहाँ पर आपको ऐड करना है डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ। अगर आप विदाउट डब्ल्यू डब्ल्यू यूज़ करना चाहते हो तो आपको ऐड करना है विदाउट डब्ल्यू डब्ल्यू। जैसे कि यहाँ पर ये हमारा डोमेन है ब्लॉगर कार्ट डॉट कॉम, यहाँ पर पेस्ट किया, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। सिंपल आपको अब डोमेन नेम लिखने के बाद एंटर प्रेस करना है। इसके बाद के स्टेप के अंदर ये आपको पूछ रहा है कि आपको क्या आपका जितना भी जो ट्रैफिक है इसको एच टी टी पी एस के अंदर मूव करना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको टू प्रेस करना है और एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर आपको देखा जाएगा कॉन्ग्रेचुलेशन, मतलब कि हमारा सर्टिफिकेट सक्सेसफुली डोमेन के अंदर इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपली हमारे सर्वर को एक बार रीस्टार्ट कर देंगे। तो कमांड को पेस्ट किया और एंटर प्रेस किया। अब आपको सिंपल चेक करना है। सिंपल आप जो आपके ब्राउज़र के अंदर प्राइवेट विंडो ओपन कर लीजिए, जिसके अंदर आपको ओपन करना है ब्लॉगर कार्ट डॉट कॉम और एंटर प्रेस कीजिए। और यहाँ पर आपको देखा जाएगा डोमेन सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है और इसके अंदर एस एस एल सर्टिफिकेट भी आ चुका है। यहाँ पर आपको इसके बारे में दिखाई देगा। तो ये हो गया हमारा सर्वर सक्सेसफुली कॉन्फ़िगर, इसके अंदर हमने सर्टिफिकेट भी इंस्टॉल कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर सिंपल हम क्या करते हैं कि ये जो सर्वर है इसके अंदर अब WordPress इंस्टॉल करते हैं। WordPress इंस्टॉल करने के बाद मैं आपको इसके अंदर कुछ सेटिंग है वो बताऊंगा किस तरह से आपको करना है, फाइल परमिशन चेंज करना है, इसके बाद पी एच पी में एडमिन को किस तरह से आपको सिक्योर करना है वगैरह। तो सिंपल हम क्या करेंगे, गूगल के अंदर जाएंगे, यहाँ पर लिखेंगे WordPress डाउनलोड, इसको ओपन करेंगे और यहाँ से हम WordPress का जो लेटेस्ट वर्जन है इसको डाउनलोड करेंगे। सिंपल सेव के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा WordPress का लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड हो चुका है। इसको हम फोल्डर में ओपन करेंगे। WordPress डाउनलोड करने के बाद आपको जाना है आपके डोमेन के अंदर। यहाँ पर आपको देखा देगा सिंपल आपका जो डोमेन है इसके पीछे अब आपको लिखना है P H P my admin. तो जैसे आप P H P my admin लिखकर ओपन करोगे तो आपके सामने लॉगिन पेज आएगा। अब यहाँ पर आपने जो भी यूज़र नेम रखा था वो लिखना है। हमने रखा था एडमिन और इसके बाद पासवर्ड हम रखा था admin hash one two three. Simple go button के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर हम एक WordPress का डेटाबेस बनाएंगे जिसके अंदर हम WordPress इंस्टॉल करेंगे। तो सिंपल आपको डेटाबेस, डेटाबेस के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक न्यू डेटाबेस बनाएंगे, बी के आर टी डेटाबेस का नाम। इसके बाद आपको क्रिएट बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको देखा जाएगा डेटाबेस सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। इसके बाद आपको जाना है आपके फाइल मैनेजर में, WordPress का फोल्डर आपको देखा जाएगा रिसेंटली हमने डाउनलोड किया है। राइट क्लिक कीजिए, इसको एक्सट्रैक्ट कीजिए। इसके बाद सिंपल आपको ये फोल्डर को ओपन करना है। ये फोल्डर को ओपन कीजिए, इसमें से आपको डब्ल्यू पी कन्फिग सैम्पल है इसको फाइंड करना है और इसमें से आपको सैम्पल रिमूव करना है। इसके बाद आपकी कन्फिग फाइल है, इसको आप किसी भी एडिटर के अंदर ओपन कीजिए।
यहाँ पर आपको तीन चेंज करने हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर आपका डेटाबेस है, इसका नाम देना है बी के आर टी. इसके बाद यूज़र हमने रखा था एडमिन और इसके बाद यहाँ पर पासवर्ड, तो पासवर्ड हमने रखा था एडमिन, इसके बाद हैश वन टू थ्री। इसको सेव कर लीजिए, एक बार चेक कर लीजिए वरना एरर आएगा। तो यहाँ पर ये सब कुछ ठीक है, इसको क्लोज करते हैं। बैक में जाना है, सिंपल WordPress है, इसको आपको रीनेम करना है एच टी एम एल। रीनेम करने के बाद आपको राइट क्लिक करना है, इसके बाद ए टू आर्काइव, यहाँ पर आपको जिप चूज करके सिंपल ओके के ऊपर क्लिक करना है। अब ये एक H T M L dot zip file ready हो चुका है, जिसको हमें हमारे सर्वर के अंदर अपलोड करना है। सर्वर के अंदर अपलोड करने के लिए अब हम यूज़ करेंगे फाइलजिला का। तो यहाँ पर सिंपल आपको आपके कंप्यूटर के अंदर फाइलजिला इंस्टॉल करके इसको ओपन करना है। फाइलजिला के अंदर लॉगिन करने के लिए Digitalocean में जाना है, आईपी कॉपी कीजिए, यहाँ पर होस्ट के अंदर आपका आईपी, पासवर्ड के अंदर जो भी आपने पासवर्ड रखा था स्टार्टिंग में वो पासवर्ड और पोर्ट नंबर के अंदर 22 और क्विक कनेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ देखिए सक्सेसफुली लॉगिन हो चुके हैं। अब यहाँ पर आपको जो रिमोट साइट है वहाँ पर लिखना है वेयर, इसके बाद डब्ल्यू डब्ल्यू और एंटर प्रेस करना है। इसमें से आपको यहाँ पर एच टी एम एल है, इसको डिलीट करना है। इसके बाद आपको सिंपल जाना है आपके डॉक्यूमेंट के अंदर, डाउनलोड के अंदर, यहाँ पर WordPress फोल्डर के अंदर एच टी एम एल आपका फोल्डर है, इसको यहाँ पर आपको अपलोड करना है। यहाँ पर आपको देखा जाएगा फाइल सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। इसके बाद सिंपल आपको इसको एक्सट्रैक्ट करना है पुटी की मदद से। किस तरह से, ऐसे कि यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करते हैं, तो यहाँ पर ये थोड़ी देर आइडल था, तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा कि अब ये ओपन नहीं हो रहा, तो फिर से आपको पुटी ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर Digitalocean में जाना है और आपका ये आईपी ओपन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर लॉगिन हो चुके हैं, फिर से जाते हैं पुटी के अंदर। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, पुटी के अंदर आपको कुछ कमांड यूज़ करनी है। सबसे पहले तो हम डायरेक्टरी चेंज करेंगे, तो आपको पता होगा लिनक्स के अंदर डायरेक्टरी चेंज करने के लिए आपको यूज़ करना है सीडी, यानी कि चेंज डायरेक्टरी। इसके बाद जाना है वेयर और डब्ल्यू डब्ल्यू में, तो हम आ चुके हैं डब्ल्यू डब्ल्यू फोल्डर के अंदर। इसके बाद आपको यहाँ पर कमांड यूज़ करना है अनजिप, और यहाँ पर आपको simple H T M L dot zip file है, इसको अनजिप करना है। एंटर प्रेस कीजिए, फाइल सक्सेसफुली अनजिप हो चुकी है। इसके बाद H T M L zip file इसका हमें जरूरत नहीं है, तो आर एम मतलब कि रिमूव कमांड यूज़ कीजिए। इसकी मदद से जो फाइल रिमूव होगा H T M L zip, enter press कीजिए। अब आपके फाइलजिला के अंदर जाकर आप एक बार रिफ्रेश कीजिए, तो एच टी एम एल जिप चला जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा एच टी एम एल। इसके बाद इसको ओपन कीजिए, यहाँ पर आपको देखा जाएगा WordPress की जितनी भी जो फाइल है वो आ चुके हैं हमारे सर्वर के अंदर। इसके बाद जहाँ पर आपने आपका डोमेन ओपन करके रखा है वहाँ पर जाए, यहाँ से हमारा WordPress इंस्टॉलेशन स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा WordPress इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहले आप अपने वेबसाइट का नाम, टाइटल, इसके बाद यूज़र नेम के अंदर एडमिन, इसके बाद पासवर्ड के अंदर एडमिन, इसके बाद हैश वन टू थ्री, इसके बाद कंफर्म विद पासवर्ड, यहाँ पर आपका ईमेल का नाम और सिम-, सिंपल आपको इंस्टॉल WordPress के ऊपर क्लिक करना है।
WordPress इंस्टॉल हो चुका है, लॉगिन के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको यूज़र नेम के अंदर एडमिन और पासवर्ड के अंदर यहाँ पर एडमिन वंश वन टू थ्री और लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर आपको देखा देगा डैशबोर्ड सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। इसको एक्सेस करते हैं हमारी साइट को यहाँ पर दूसरे ब्राउज़र के अंदर। एक बार आप अपने साइट के अंदर चेक कर लीजिए कि यूआरएल वगैरह सब कुछ ठीक से वर्क करा है या नहीं। तो यहाँ पर आपको देखा देगा यूआरएल सब कुछ ठीक से वर्क करा है, ये इसका होम पेज। इसके बाद डैशबोर्ड में जाकर आप एक बार चेक कर लीजिए कि आपके साइट के अंदर प्लगइन और थीम इंस्टॉल हो रहे हैं या नहीं। तो जाते हैं प्लगइन, ऐड न्यू प्लगइन, इसको इंस्टॉल करते हैं। यहाँ पर आपको देखा देगा कि कनेक्शन इन्फॉर्मेशन अभी आपके फोल्डर की फोल्डर को पूरी परमिशन नहीं है, तो इसको आपको चेंज करना होगा। सिंपल आपको इसको चेंज करने के लिए ये बी एम टेक टिप्स के आर्टिकल के अंदर आपको जो यहाँ पर दिखाई देगा कि लास्ट में परमिशन का जो कमांड है इसको यहाँ से कॉपी कीजिए, पुटी में जाए। यहाँ पर अब आपको यहाँ करना होगा फिर से आपकी डायरेक्टरी चेंज करके आपको रूट में जाना है। तो किस तरह से आपको यहाँ पर लिखना है सी डी, इसके बाद डॉट डॉट और यहाँ पर इस तरह से, इसके बाद फिर से डॉट डॉट और इस तरह से। तो यहाँ पर आपको देखा देगा हम रूट में आ चुके हैं। कमांड कॉपी कीजिए, पेस्ट कीजिए, यहाँ पर आपको देखा देगा ये वाला और एंटर प्रेस कीजिए। इसके बाद आपको आपका जो सर्वर है इसको एक बार रीस्टार्ट करना है। यहाँ पर रीस्टार्ट करते हैं और आप सिंपल आपके डैशबोर्ड में जाकर एक बार चेक कर लीजिए रिफ्रेश करके कि क्या अब आपके साइट के अंदर प्लगइन इंस्टॉल हो रहा है या नहीं। तो इंस्टॉल नाउ के ऊपर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा कि प्लगइन ये जो सक्सेसफुली अभी इंस्टॉल हो रहा है और ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद सेम वे में थीम के अंदर जाए, अपीयरेंस थीम और यहाँ पर ऐड न्यू के ऊपर आप क्लिक कीजिए। यहाँ पर किसी भी प्रकार की थीम आप इंस्टॉल कीजिए, थीम इंस्टॉल होनी चाहिए। यहाँ पर आपको देखा जाएगा इंस्टॉलिंग मतलब कि थीम अभी इंस्टॉल हो रही है और ये इंस्टॉल हो चुके हैं, तो इसमें किसी भी प्रकार की एरर नहीं है। इसके बाद सेटिंग में जनरल क्या, इसके बाद सेटिंग में जाए, यहाँ पर आपको जाना है परमालिंक में और आपका जो परमालिंक है इसको पोस्ट नेम में चेंज कर दीजिए। इसके बाद जनरल सेटिंग में जाए, यहाँ पर आप एक बार चेक कर लीजिए कि जो आपका WordPress का यूआरएल है इसके अंदर एच टी टी पी एस है या नहीं। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ जो दिखाता हूँ कि किस तरह से आपको अब वर्क करना है। तो जैसे कि हमने S S L certificate install किया था, अब यहाँ पर अगर आप डब्ल्यू डब्ल्यू ऐड करोगे या तो डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ डोमेन को एक्सेस करने की कोशिश करोगे तो आपकी साइट के अंदर एरर आएगा, क्योंकि आपके डब्ल्यू डब्ल्यू वर्जन के अंदर सर्टिफिकेट नहीं है। तो इसीलिए मैंने आपको बताया था कि अगर आपको डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ एक्सेस करना इन फ्यूचर तो आपको यहाँ पर जब आपका सर्टिफिकेट आप इंस्टॉल करते हो तभी आपको डब्ल्यू डब्ल्यू का यूज़ करना है। तो ये हो गया। इसके बाद मैंने आपको बताया था कि मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपना पी एच पी में एडमिन है इसको सिक्योर कर सकते हो। सिक्योर की बात करें तो जैसे कि आपका ये डोमेन है, यहाँ पर दूसरे ब्राउज़र में ओपन है ब्लॉगर कार्ड, तो कॉमनली हैकर होता है वो क्या करता है कि सबसे पहले आपका डेटाबेस है इसको टारगेट करता है। तो जैसे कि यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, P H P my admin लिखता हूँ, तो यहाँ पर आपका admin P H P my admin का लॉगिन पेज ओपन होगा। तो हैकर यहाँ पर जो अगर आपके लॉगिन पेज तक पहुँच सकता है तो वो काफ़ी सारे इसके बाद वेज होते हैं जो आपके डेटाबेस के अंदर लॉगिन हो जाए। तो हमें क्या करना है कि सिंपल इसको चेंज कर देना है। यहाँ पर PHP में एडमिन की जगह हम हमारा जो खुद का किसी भी प्रकार का रैंडम नेम ऐड करेंगे ताकि हैकर ये लॉगिन पेज तक पहुँच ना सके। तो इसका यहाँ पर हम जाते हैं सिंपल जो नाइन नंबर के स्टेप के अंदर सिक्योर PHP में एडमिन, आपको जाना है आपके पुटी के अंदर। यहाँ पर आपको एक बार क्लियर लिखना है, हम स्क्रीन को क्लियर करेंगे। अब यहाँ पर आपको सबसे पहला जो कमांड है इसको कॉपी करना है, यहाँ पर पेस्ट कीजिए, एंटर प्रेस कीजिए। अब यहाँ पर आपको दिखा देगा कि सबसे पहली लाइन है एलियास वाली, इसके अंदर से आपको PHP में एडमिन लिखा है वो रिमूव करके वहाँ पर आपको आपका कस्टम नेम लिखना है। लाइक जैसे कि हमारा साइट है ब्लॉगर कार्ड, तो बी के आर टी, इसके बाद अंडरस्कोर और डी बी यानी कि डेटाबेस। इसके बाद ये फाइल को सेव करना है, कंट्रोल एक्स, इसके बाद सिंपल वाई और एंटर। तो ये हो गया। इसके बाद आपके सर्वर को आपको क्या करना है, एक बार रीलोड करना है। तो यहाँ पर हम इसको रिफ्रेश करते हैं। अब क्या होगा कि कोई भी विजिटर आकर आपके साइट के पीछे PHP में एडमिन लिखेगा तो इसको ये लॉगिन पेज नहीं मिलेगा। लाइक जैसे कि यहाँ पर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो इसको मिलेगी 404 की एरर। अब यहाँ पर हम जो जैसे कि मैं ओनर हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ B K R T underscore D B, तो लॉगिन पेज ओपन होगा, यानी कि P H P my admin open होगा, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो इस तरह से आपको आपके PHP में एडमिन को सिक्योर करना है। बाकी वैसे तो आपका जो सर्वर है वो सिक्योर ही है, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके सर्वर जो यहाँ पर बहुत ही सिक्योर है Digitalocean के अंदर। तो ये हो गया हमारा कंप्लीट वेबसाइट Digitalocean के अंदर होस्ट। यहाँ पर एक बार आप जाकर चेक कर लीजिए ब्लॉगर कार्ड डॉट कॉम परफेक्टली अभी ये वर्क कर रहा है। इसे इसके अंदर हमने WordPress सक्सेसफुली इंस्टॉल कर दिया है। इसके जगह अगर आपका PHP का कस्टम वेबसाइट है वो भी इसके अंदर परफेक्टली वर्क करेगा। तो आई होप कि दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और साथों साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी के सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है, क्योंकि आपको भी पता होगा कि इस प्रकार के बहुत ही बड़े-बड़े वीडियो बनाने में कितना टाइम लगता है, कितना हार्ड वर्क करना पड़ता है, इसके बाद जाकर इस प्रकार के वीडियोस बनते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपके फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ इसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो बस दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। Thank you for watching this video.